Hindi Foodzone channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। यहाँ पर आपको बहुत ही आसान रेसिपीज़ मिलेंगी, वो भी हिंदी में। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और चलिए चलते हैं हम फटाफट आज की रेसिपी देख लेते हैं।
दोस्तों, macroni किसे नहीं पसंद होती नाश्ते में खाना, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि macroni बनाने के लिए घर पर शिमला मिर्च, टमाटर और गाजर या फिर सब्जियां वगैरह नहीं होती है। तो आज हम ऐसे ही बनाएंगे सिर्फ प्याज से, लेकिन इतनी कमाल की macroni. तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले macroni को बॉईल करना होता है, तो मैंने पहले से ही पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। इसमें मैंने आधा चम्मच नमक डाल दिया है। अब मैं इसमें एक कटोरी के लगभग macroni डाल देती हूँ और इन्हें अच्छी तरह से उबाल लेती हूँ। बीच-बीच में मैं इसे चेक करती रहूँगी। तो देखिए macroni कुछ इस तरह की हो जाएगी। कुछ देर बाद पक करके आपको बीच में चेक करते रहना है। इन्हें अच्छी तरह से कुक करना है। macroni अगर कच्ची रह जाएगी तो टेस्ट नहीं आएगा। और macroni को छान लीजिए। अब हम वापस से कढ़ाई में तेल लेंगे। तेल के गर्म हो जाने पर हम इसमें ढेर सारा प्याज डालेंगे, क्योंकि कोई और सब्ज़ी तो है नहीं हमारे पास, तो हम सिर्फ प्याज से बनाएंगे इसे। तो इसमें हम खूब सारा स्लाइस किया हुआ प्याज डालेंगे, पतला लंबा कटा हुआ, और इसे बिल्कुल हल्का पकाएंगे, यानी कि इसमें क्रंच रहने देंगे। आप चाहे तो इसे ऑलिव ऑयल या फिर रिफाइंड तेल में भी बना सकते हैं। अब देखिए प्याज हल्का सॉफ्ट हो गया है, तो इसमें मसाले डाल ले रही हूँ। जैसा आपको दिख रहा है, थोड़ी सी बिल्कुल हल्दी, मिर्च पाउडर और बिल्कुल हल्का सा नमक या फिर नमक स्वाद के अनुसार, और इसे अभी मिक्स कर लीजिए अच्छी तरह से। गैस को यहाँ पर अब धीमा कर लीजिए, क्योंकि प्याज को जलना नहीं चाहिए, हमें ऐसा ही एकदम सॉफ्ट और क्रंची प्याज चाहिए। तो अब हम इसमें तुरंत डाल देंगे उबली हुई macroni. तो देखिए macroni को मैंने छान लिया था, ये कुछ इस तरह से हमारी macroni बढ़िया तरीके से है। अब हम इसमें डालेंगे सोया सॉस, जो कि चाउमीन बनाने में डालते हैं, लेकिन बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे, आधा चम्मच, जिससे कि इसका जो फ्लेवर है वो बहुत ज़्यादा ओवर ना हो जाए, स्ट्रॉन्ग ना हो। इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच सिरका, वाइट वाला सिरका है, नहीं है तो ना डालिए, लास्ट में नींबू डाल लीजिएगा। अब इसमें डालेंगे मैजिक मसाला, या फिर आपके पास चाउमीन मसाला रखा है तो उसे डाल दीजिए। मैजिक मसाला पूरा एक पैकेट इसमें हम डाल देंगे। मैजिक मसाला बहुत ही आसानी से मिल जाता है, आजकल सबके घर में उपलब्ध भी रहता है। तो यहाँ पर मैजिक मसाला मैंने पूरा डाल दिया है, लेकिन अगर आपके पास सब्जियाँ रखी हैं तो आप सब्जियाँ डाल के बना सकते हैं। और अब आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो तेल इसमें ज़्यादा नहीं डालना होता है, तेल थोड़ा ही डालना होता है, क्योंकि तेल ज़्यादा हो गया तो वो फिर नीचे रह जाएगा और macroni का टेस्ट बहुत बेकार आता है। तो हमें चाहिए एकदम ड्राई और खिली खिली macroni, उसके लिए आपको तेल कम डालना है। और प्याज ढेर सारा डाल के तेज़ आंच में बाद में इसे थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए। और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है सोया सॉस की और मैजिक मसाला की। आपकी जो macroni है वो बहुत ही आसान रेसिपी से तैयार हो चुकी है खाने के लिए। देखिए, मुझे उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को और चैनल सब्सक्राइब कीजिए।